कैसे रहना चाहिए और सीख सकते हैं किस से? सीख सकते हैं इन से कहते हैं भगवान शंकर की जटाओं में मा गंगा का निवास होता है सुनाए आप में? है न? तो जटाओं में है जल, पानी और थोड़ा सा नीचे उतरा है तो तीसरी आख खोलते ही निकलता है आग तो पानी और आख इस दुनिया में कहीं साथ साथ होते नहीं है या तो आग रहेगा या लेकिन भगवान एक ऐसे काम करते हैं जो कोई नहीं करता है